फिज़िकल हेल्थ आपकी mental health spiritual health emotional health sexual health.
mental health. लोगों को ये लगता है हमारा पेट जो है ना बस ये सिर्फ इंटरनल ऑर्गन्स ही हैं, आंते ही हैं और ऊपर कुछ नहीं है। हमारे लोग जो है ना वो क्विक फिक्स चाहते हैं जी बस दस दिन लगे, पंद्रह दिन लगे या महीना लगे और मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँ। ये लोग अक्सर कहते हैं कि जी मैं बहुत ज़्यादा हैवी लिफ्टिंग करता हूँ, हैवी वेट exercises करता हूँ, लेकिन फिर भी ये इश्यूज आते हैं। मोस्टली लोग देख के exercise शुरू कर देते हैं।
ये जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम है ब्लड प्रेशर ट्राइग्लिसराइड्स का बढ़ना इन बीमारियों में भी मर्दाना कमज़ोरी होती है। सही।
जल्दी जल्दी पेशाब का आना, बार बार पेशाब का आना, वॉशरूम के बार बार के चक्कर लगते हैं।
बार बार पेशाब का आना बिल्कुल।
मेरा तो कोई सोल्यूशन ही नहीं, मुझे तो कोई हल ही नहीं मिल रहा, मैं तो यही है और इसी तरह चलता रहेगा।
पास पेशेंट है उसने कहा कि मैंने कभी ज़िंदगी में कभी स्ट्रेस नहीं लिया। कि उसने कभी ज़िंदगी में स्ट्रेस नहीं लिया तो वो ज़िंदा कैसे?
जो गैदरिंग्स होती हैं, उनके ग्रुप्स होते हैं, उसमें एक एक बंदा होगा बोल रहा होगा कि जी मुझे तो थर्टी मिनट्स, फोर्टी मिनट्स या वन आवर।
उसकी लाइफ से जब आप अपनी लाइफ में वो चीज़ देखते हो तो ऑटोमेटिकली क्या होगा? जवाब में वो फिर हकीमों के जंगल में फंस जाता है ये गंदी फ़िल्में पोर्नोग्राफी जो है।
पोर्नोग्राफी जो है ना, ये बेसिकली ऐसी एक चीज़ है ना, चीज़ आप कर नहीं रहे लेकिन आप उसको देख रहे हैं।
अस्सलाम वालेकुम नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक दफ़ा फिर। वीडियोस हम बना रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा फीडबैक आ रहा है आप सबका आप सबको वीडियोस अच्छी लग रही हैं आप कमेंट्स भी कर रहे हैं और उन्हीं कमेंट्स को देखते हुए हम फिर आगे उन्हीं टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस भी लेके आ रहे हैं। एक मसला जो बहुत ज़्यादा कॉमन होता जा रहा है उसी के ऊपर आज हम डिटेल से बात करेंगे और वो है मर्दाना कमज़ोरी। ये जो erectile dysfunction का मसला बहुत ज़्यादा कॉमन होता जा रहा है। आज इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ताजदार। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
कैसे हैं आप? ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक।
आप Physiotherapist हैं तो exercise से रिलेटेड भी इसके ऊपर बात होगी, लेकिन जनरली पहले ज़रा हम लोगों को बताएंगे कि ये कितना कॉमन है, दुनिया में क्या इसकी परसेंटेज चल रही है, क्या सूरत हाल है।
जी जी। दुनिया में जो नई स्टडीज़ हैं, रिसर्चेज़ हैं, जिनके मुताबिक हमने प्रेवलेंस देखी है इसकी, वो है 322 मिलियन लोग इफ़ेक्ट हो सकते हैं इससे 2025 तक, जो उन्होंने दो साल के अंदर अंदर
यानी कि दो दो साल के अंदर अंदर, यानी कि तकरीबन ये तीस करोड़ लोग हैं।
30 करोड़ लोग हैं जो इससे 2025 तक इससे इफ़ेक्ट हो सकते हैं ओवरऑल पूरी दुनिया में। तो ये हमारी वर्ल्ड वाइड जो रिसर्चेज़ हैं उसमें ये चीज़ सामने आई है।
अच्छा ये लोगों को समझना होगा कि जो हेल्थ है ना उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं। फिज़िकल हेल्थ आपकी mental health spiritual health emotional health sexual health ये सारी चीज़ें जब तक आपकी सेट नहीं होगी आप एक अच्छी खुशगवार ज़िंदगी नहीं गुजार सकते।
mental health
और अगर कोई बीमारी है भी तो उसको डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हर बीमारी का इलाज अल्लाह ने बनाया है।
बनाया।
तो अगर हम जो है मर्दाना कमज़ोरी की बात करें मसल्स के एतबार से तो कितना ज़रूरी है मसल्स को स्ट्रॉन्ग करना अपनी मर्दाना ताकत को बेहतर करने के लिए?
सबसे पहले तो अगर मसल्स की हम बात करते हैं इसके लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरह अगर आप अपनी रूटीन देखते हैं, लोग कहते हैं कि जी मैं exercise करता हूँ, exercise की रूटीन होती भी है, लेकिन जो मसल्स इसको इफ़ेक्ट करते हैं वो बिल्कुल छोटे छोटे माइनर माइनर मसल्स होते हैं, जो नॉर्मल exercise रूटीन से इन चीज़ों से टारगेट होते हैं, लेकिन उस तरह नहीं टारगेट होते जिस तरह इनको स्पेसिफिक exercise से टारगेट किया जाता है।
ठीक है। ठीक है।
तो बहुत सी चीज़ें होती हैं इसमें देखनी पड़ती हैं, आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी कितनी है, जिस तरह से आजकल की रूटीन चल रही है उसमें अगर देखा जाए तो एक तो सबसे कॉमन चीज़ जो है ओबेसिटी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से आपके पेट के मसल्स वैसे ही कमज़ोर हो जाते हैं।
ठीक है। बिल्कुल ठीक है।
क्योंकि लोगों को ये लगता है ना कि हमारा पेट जो है ना बस ये सिर्फ इंटरनल ऑर्गन्स ही हैं, आंते ही हैं और ऊपर कुछ नहीं है। हालांकि ऊपर जो इसके मसल लेयर है जो इसको कवर कर रही होती है, एब्डोमिनल मसल्स होते हैं जो इसको कवर कर रही है, वो एक मेन रोल अदा करती है आपकी कमर को सीधा करने में भी, आपके बैक के मसल्स को भी इफ़ेक्ट करती है वो, और आपके अंदर के जो इतने मसल्स होते हैं, आपके ऑर्गन्स होते हैं, उनको सीधा रखने में, एक जगह में अलाइन रखने में, आपकी बॉडी फैट परसेंटेज को कम करने में इन मसल्स का बहुत ज़्यादा रोल होता है।
बिल्कुल सही। एब्डोमिनल मसल्स होते हैं सर। ठीक है।
तो अगर उन मसल्स को हम टारगेट करें जो आपके हिप के मसल्स होते हैं, एक होते हैं हमारे बड़े बड़े मसल्स जो हमारे क्वाड्स होते हैं, हैमस्ट्रिंग्स होते हैं, हमारे ग्लूट्स होते हैं, काफ्स हो गए, ये मसल्स। इसके अलावा हिप के बाकी मसल्स होते हैं, छोटे छोटे मसल्स, उनको टारगेट करना होता है।
ठीक है।
उनको कैसे टारगेट करना होता है, उन पे क्या चीज़ें करनी होती हैं, कौन सी exercise उनके लिए सूटेबल होती है। इसमें एक और चीज़ भी आ जाती है, लोग अक्सर कहते हैं कि जी मैं बहुत ज़्यादा हैवी लिफ्टिंग करता हूँ, हैवी वेट एक्सरसाइजेज़ करता हूँ, लेकिन फिर भी ये इश्यूज़ आते हैं। तो इसका लेन देन हैवी वेट लिफ्टिंग के साथ भी नहीं है, ना ही आपकी कोई ऐसी एक्टिविटीज़ के साथ है कि जो आप वैसे ही परफॉर्म कर रहे हैं, कार्डियो के साथ भी इतना लिंक नहीं है।
बिल्कुल ठीक।
इसकी स्पेसिफिक अलग से एक्सरसाइजेज होती हैं जिनको करना पड़ चाहिए, और उनको करके आपको एक और चीज़ आती है इसमें जो बड़ी कॉमन चीज़ है, हमारे लोग जो है ना वो क्विक फिक्स चाहते हैं कि जी बस मही दस दिन लगे, पंद्रह दिन लगे या महीना लग जाए और मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँ।
ठीक है। ठीक है।
तो अगर आप एक चीज़ को, अगर आप एक नॉर्मल बॉडी को देखें, अगर आ, आप उसको शेप में लाना चाहते हैं तो आपको at least three months six months लग जाते हैं अच्छी ट्रांसफॉर्मेशन के लिए।
बिल्कुल चाहिए होते हैं, एक अच्छी ट्रांसफॉर्मेशन के लिए बिल्कुल चाहिए होते हैं।
सिक्स मंथ्स इवन उससे ज़्यादा भी लग जाते हैं। वेरी करता है बॉडी टू बॉडी, आपकी बॉडी कैसी है, वो जल्दी उसको अडॉप्ट करती है उस चेंजेस को या नहीं, उसके मुताबिक इसको प्रॉपर तरीके से लेके चलना पड़ता है।
ठीक है। अच्छा, उन एक्सरसाइजेस का कोई नाम है जो ये स्पेसिफिकली?
जी जी बिल्कुल, कीगल एक्सरसाइजेज होती हैं इसकी प्रॉपर, ठीक है।
ठीक है।
उसमें छोटे छोटे जितने मसल्स हैं उन सबको टारगेट किया जाता है।
पेल्विक फ्लोर के मसल्स।
पेल्विक फ्लोर के मसल्स हो गए, हिप के मसल्स हो गए, पहले टारगेटेड हिप के मसल्स होते हैं, फिर उसके बाद हम पेल्विक फ्लोर के मसल्स को टारगेट करते हैं।
ठीक है। ठीक है।
अगर डायरेक्टली हम पेल्विक फ्लोर के मसल्स पे चले जाएं तो उनकी एक तो वैसे ही कोई यूज़ हमारा उनका इतना होता नहीं है, जो नॉर्मली थोड़ा बहुत यूज़ है वही होता है। तो अगर उनको हम स्ट्रेंथ की exercise पे चले जाएं तो वो अगर डायरेक्ट हम उन पे इम्प्लीमेंट करेंगे एक्सरसाइजेस, तो उनका एक बैड इफ़ेक्ट आता है, क्योंकि वो मसल्स उतने स्ट्रेंथन होते नहीं हैं, उनमें इतनी जान नहीं होती, तो वो उस तरह की स्ट्रेंथनिंग उनकी प्रॉपर नहीं हो सकती।
ठीक है।
तो उसके लिए हमें चाहिए होता है कि एक प्रॉपर तरीके से लेके जा रहे हैं। कीगल एक्सरसाइजेज अवेलेबल तो हर जगह पे होती हैं, करनी कैसी हैं, उनमें कितना ड्यूरेशन चाहिए होता है, कब कब करनी है, इसके लिए कंसल्ट करना ज़रूरी होता है।
ठीक है।
मोस्टली लोग देख के exercise शुरू कर देते हैं, इश्यूज़ उनका ये चीज़ नहीं होती और उसके अलावा और इश्यूज़ होते हैं।
ठीक है। ठीक है, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि कोई एक्सपर्ट जब तक आपको प्रॉपर गाइड नहीं करेगा तो आपको उस तरह के रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे।
प्रॉपर गाइड नहीं करेगा, नहीं मिलेंगे। इस हाँ, बेउस्ताद ना रह जाना।
उस्ताद का होना बड़ा ज़रूरी है। बेउस्ताद बेउस्ताद ना रहे जरा, बिल्कुल ठीक है। तो अच्छा, ये तो हो गए, चलें हमने कीगल exercise की बात कर ली, मसल्स को ट्रेन करने की बात कर ली, जो एब्डोमिनल मसल्स हैं, कोर मसल्स, उनको स्ट्रेंथन कर दिया।
जी।
ये जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, यानी कि शुगर, ब्लड प्रेशर, ट्राइग्लिसराइड्स का बढ़ना, क्या इन बीमारियों में भी मर्दाना कमज़ोरी होती है?
बिल्कुल होती है। सबसे ज़्यादा कॉमन जो है ना वो शुगर के साथ क्यों है? एक सवाल उठता है ना कि शुगर होती है तो उसके साथ ये erectile dysfunction बहुत ज़्यादा कॉमन हो जाता है और बहुत से लोगों को बहुत जल्दी इफ़ेक्ट करता है, इवन अर्ली एजेस में इफ़ेक्ट करता है, थर्टीज़ या फोर्टीज़ में, और इसी एज में ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है, लेटर एजेस में इतना इफ़ेक्ट नहीं करता।
बिल्कुल सही।
उसकी रीज़न होती है। शुगर में, diabetes में सबसे एक कॉमन चीज़ होती है जो उसकी सिम्टम्स में आती है, जो हम देखते हैं उसकी सिम्टम्स में, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, जल्दी जल्दी पेशाब का आना, बार बार पेशाब का आना, वॉशरूम के बार बार के चक्कर लगते हैं।
सही। बार बार पेशाब का आना, बिल्कुल। ठीक है।
जब आपके बार बार चक्कर लगते हैं तो वही मसल्स जिनकी कोई exercise होती नहीं है, कोई एक्टिविटी उनकी है नहीं, वो नॉर्मल एक्टिविटी से ज़्यादा यूज़ होना शुरू हो जाते हैं।
और वो थकना, कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाता है।
और वो जब थकावट होती है, उनकी स्ट्रेंथ होती नहीं है, तो उसकी वजह से वो और ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं।
शुगर में तो वैसे ही तवानाई भी बहाल नहीं होती, पट्ठे वैसे ही टूट रहे होते हैं, बार बार पेशाब आ रहा है, तो यानी कि बिल्कुल सही है कि अनकंट्रोल्ड diabetes में ठीक है न्यूरोपैथी, वो नर्व डैमेज तो है, लेकिन उसके साथ साथ
पट्टे वैसे ही होते हैं। हाँ, लेकिन वो उसकी लेटर एजेस में आता है ना, उसकी इफ़ेक्ट्स हैं
वो जो यंग, वो जो आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो नौजवानों को ये इशू हो जाता है उसमें ज़्यादा वजह यही है कि मस, मसल जो है वो कमज़ोर पड़ जाता है बार बार जो है पेशाब करने से, शुगर के अनकंट्रोल होने से।
मसल्स। बिल्कुल बिल्कुल। शुगर के अंडर कंट्रोल होने से दूसरा ये चीज़ है कि साथ में जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम बाकी आ जाते हैं, जिसमें पेट का बढ़ना हो गया, ठीक है, ब्लड प्रेशर हाई रहता है, उसकी वजह से आपका ब्लड फ्लो जो है
बिल्कुल। ठीक है।
खून की नालियाँ अफेक्ट हो रही होती हैं, बिल्कुल।
खून की नालियाँ इफ़ेक्ट हो रही होती हैं, आपकी
ट्राइग्लिसराइड्स बढ़ा हुआ है तो खून गाढ़ा हुआ हुआ है।
गाढ़ा हुआ हुआ है, तो आपका blood flow, blood pressure basically होता क्यों है?
बिल्कुल।
आपका खून गाढ़ा हो जाता है।
बिल्कुल।
जब गाढ़ा हो जाता है तो उस आपके हार्ट को पंपिंग ज़्यादा चाहिए। जब वो ज़्यादा पंपिंग करता है तो वो उस जगह पे ज़्यादा जाता है जहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन ज़्यादा हो।
बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल ठीक है।
जो नालियाँ तंग होती हैं वहाँ पे ज़्यादा जाता है, जो नालियाँ नॉर्मल होती हैं वहाँ पे वो वैसे ही जा रहा होता है नॉर्मल, लेकिन जो जहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन होती है वहाँ की तरफ ज़्यादा फ्लो शुरू हो जाता है।
ठीक। ठीक है। ठीक है।
उसकी वजह से आपका फ्लो जो है ब्लड का वो एक जगह से दूसरी जगह डिविएट हो जाता है।
बिल्कुल सही बात है।
तो ये चीज़ें उसमें आ जाती हैं,
यानी कि वो बाकी बॉडी की जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है।
तो यानी कि जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, जिनको शुगर है, ब्लड प्रेशर है, कोलेस्ट्रॉल का मसला है, तो अगर वो अपनी डाइट, अपनी लाइफस्टाइल को नहीं मॉडिफाई करते तो वो कभी भी खाली अद्वियात से मर्दाना कमज़ोरी को ख़त्म नहीं कर सकते।
मर्दाना कमज़ोरी को ख़त्म नहीं कर सकते। मेडिसिन आपको, अब सिंपल अगर इसमें बात आई गई है मेडिसिन की, तो उसकी सिंपल एक इफ़ेक्ट होता है, मेडिसिन आपको क्विक फिक्स देती है फॉर अ टाइम बीइंग।
बिल्कुल ठीक है। ठीक है।
आपको उस टाइम के लिए वो उस चीज़ को बिल्कुल आपको ऐसे महसूस कराती है कि जी आप बिल्कुल नॉर्मल हैं, फिट हैं, लेकिन वो उसका सलूशन नहीं है।
ठीक है।
वो आपको परमानेंट उस चीज़ को हल करके नहीं देती, वो सिर्फ फॉर द टाइम बीइंग आपको सपोर्ट करती है।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
तो अगर आप कहते हैं कि जी मैं मेडिसिन ले लूँगा और इसी मेडिसिन की वजह से मैं चलता रहूँगा, तो वो ये है कि at the end of the day sugar की वजह से आपकी किडनीज़ और बाकी चीज़ें वैसे ही इफ़ेक्टेड होती हैं।
और ठीक है।
जब आप मेडिसिन एक्स्ट्रा यूज़ करते हैं, ओवर यूज़ करते हैं उनका, तो वो और ज़्यादा इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाती हैं।
ठीक है। आप वो नीली वाली गोली की बात कर रहे हैं, ठीक हो गया, सही है, क्योंकि बहुत सारे लोग ना वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और जो है साथ साथ ये बड़ी इस, इस तरफ भी लोगों को पता चलना चाहिए कि ब्लड प्रेशर है, diabetes है, ट्राइग्लिसराइड्स बढ़े हुए हैं, किडनी वैसे ही बड़ा जो है उसके ऊपर बर्डन है, ऊपर से आपने एक मेडिसिन भी लेना शुरू कर दी है जिसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो कि गुर्दों को अफेक्ट कर रही है।
नीली वाली गोली की बात कर रहा हूँ। बिल्कुल। हम्म। बर्डन है। गुर्दों को भी अफेक्ट करती है, आपकी बीपी को भी रेज करती है।
फिर तो बस ये नहीं कि फिर आप देख लें कि वो तो हल ना हुआ ना, कि वो एक जो है आप चीज़ को ठीक करने के लिए पूरे के पूरे ऑर्गन को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं।
हाँ। कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं।
बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, हार्मोनल इम्बैलेंस, टेस्टोस्टेरोन का पूरा होना और इसी तरह से एस्ट्रोजन, प्रोलैक्टिन, इन सारों की एक तरतीब में होना एक अच्छी मर्दाना ताकत के लिए बड़ा ज़रूरी है।
बिल्कुल। तरतीब में होना।
तो हार्मोन क्या रोल प्ले करते हैं?
इसमें एक और इसमें एक और चीज़ आ जाती है, हार्मोनल जो इम्बैलेंस होता है। जब आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल लो होते हैं ना, तो एक सिंपल आपको एक सिम्टम नज़र आती है, जिसको ED का मसला होता है या जिसको इन चीज़ों से इफ़ेक्ट होता है ना, तो उसका ये होता है कि उसका वो उस तरह से उस चीज़ को परसू नहीं कर पाता, उसकी अट्रैक्शन उस तरह से नहीं होती।
ठीक है। बिल्कुल। लिबिडो लो लिबिडो का यानी कि वो आपकी ख्वाहिश मतलब यानी कि अगर तो आपका टेस्टोस्टेरोन लो है तो तो इसका मतलब है कि आपका दिल नहीं करेगा, आपकी डिज़ायर उस तरह से नहीं होगी, लिबिडो आपका उस तरह का नहीं होगा।
अगर आपका लिबिडो लो होता है, हाँ। लो है तो आपको हाँ। उस तरह से नहीं होगी जिस तरह से एक नॉर्मल बंदे का होता है।
ठीक है।
तो ये एक मेन इसका होता है कि आपको इस अलार्मिंग साइन होता है कि आपको जब लगे कि मुझे इस तरफ बिल्कुल मेरा कोई माइंड नहीं बन रहा, कोई वो नहीं हो रहा, तो आपको प्रॉपर चेकअप की ज़रूरत है।
बिल्कुल, एक तो वो जो है लो टेस्टोस्टेरोन भी हो सकता है और डिप्रेशन भी हो सकता है।
हाँ, डिप्रेशन भी हो सकता है।
यानी कि आपको हेल्प सीक करनी है, आपको डॉक्टर की तरफ जाना है, एक्सपर्ट की तरफ जाना है और देखना है, रूट कॉज को देखना है।
इस बिल्कुल, इसमें बहुत से और चीज़ें भी आ जाती हैं कि अगर आपको ये चीज़ इफ़ेक्ट कर रही है, आपने एक चीज़ तो चेक करा ली, टेस्ट करा के आपने अपनी सारी चीज़ें चेक करा ली, वहाँ से आपको सेटिस्फेक्शन हो गई है कि ये चीज़ क्लियर है। लेकिन अक्सर जब लोगों को लो फील करते हैं, लो लिबिडो का इशू होता है, तो उस चीज़ को लेके और उसको कहते हैं कि जी मेरा तो कोई सोल्यूशन ही नहीं है, मुझे तो कोई हल ही नहीं मिल रहा, बस मैं तो यही है और इसी तरह चलता रहेगा। नहीं, आपको प्रॉपर गाइडेंस की भी ज़रूरत हो सकती है।
ठीक है।
क्या पता आप जो चीज़ें कर रहे हों वो उस तरह से नहीं है जिस तरह की करनी चाहिए।
बिल्कुल ठीक है।
दूसरी चीज़, आप जिस तरह साइकोलॉजिकल इश्यूज़ होते हैं, टेंशन्स होती हैं, वो चीज़ें होती हैं, उनको देखना चाहिए कि वो वो किस सिचुएशन में हैं। मोस्टली लोग अपने आप को एनजाइटी डिप्रेशन के पेशेंट नहीं बताते, कंसिडर नहीं करते कि हम एनजाइटी डिप्रेशन के पेशेंट हैं, माइंड करते हैं इस चीज़ को।
बिल्कुल, बड़ा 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 बहुत सारे लोग माइंड करते हैं। हालांकि
हालांकि वो बहुत ज़्यादा अगर उनकी हिस्ट्री प्रॉपर ली जाए, उनको प्रॉपर असेस किया जाए, तो इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा शिकार होते हैं।
बल्कि मेरे पास, मैंने एग्जांपल पहले भी दी थी कि मेरे पास पेशेंट है, उसने कहा कि मैंने कभी ज़िंदगी में कभी स्ट्रेस नहीं लिया।
नहीं लिया।
अब ये देख लें कि जो इंसान ये बात कर रहा है कि उसने कभी ज़िंदगी में स्ट्रेस नहीं लिया तो वो ज़िंदा कैसे? ये फिजियोलॉजिकल एंग्जाइटी का होना बड़ा ज़रूरी है आपकी सर्वाइवल के लिए।
बिल्कुल।
और दूसरा है कि जब बहुत सारे लोग डिनाइल में होते हैं, वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे होते कि भाई मैं कैसे कह दूं कि मैं ज़हनी तौर पे किसी बीमारी का शिकार हो गया हूँ। तो ये बीमारियाँ सेहत लाइफ के साथ चलती रहती हैं, इनको एक्सेप्ट करना, डिस्कस करना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
और आजमाइशें तो ज़िंदगी में हैं ही अल्लाह की तरफ से, ताकि आपको जज किया जाए, तोला जाए।
बिल्कुल बिल्कुल सही। तो वो उससे आपने घबराना नहीं है, उनको रीड करना है और उनसे फुल यकीन के साथ और फुल अल्लाह की जो हाँ में हाँ मिलानी है, उसकी तरफ से मुश्किल आई है तो उसको एक्सेप्ट करते हुए प्रॉपर उस सफ़र को लेके चलना है और उससे घबराना नहीं है और हेल्प सीक करनी है।
बिल्कुल।
ठीक है ना। ये जो लोग बिल्कुल ही मायूस हो जाते हैं, ये समझते हैं कि जैसे हमारी बीमारी का इलाज है नहीं, तो वो बिल्कुल एक गलत अप्रोच है। तलाश नहीं छोड़नी आपने। अच्छा, अगर लेट से हार्मोनल जो है इशू है तो वो टेस्टोस्टेरोन कम है तो एंडोक्राइनोलॉजिस्ट के पास जाके वो आप उनको डिफरेंट ऑप्शंस दे सकते हैं। अगर तो टेस्टोस्टेरोन बहुत कम है तो हार्मोन रिप्लेसमेंट की तरफ, कुछ सप्लीमेंट्स होते हैं जो नेचुरल टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाते हैं।
बिल्कुल।
मतलब ये नहीं कि आपने टेस्ट करा लिया, टेस्ट आपके डॉक्टर ने करा लिए और उसमें अगर कोई मसला आ रहा है तो उसको भी फिक्स किया।
हम्म।
तो एक तरफ से हमने यानी कि जो हार्मोनल साइड है उसको भी देख लिया कि कहीं हार्मोनल इम्बैलेंस तो नहीं है ना।
देख लिया, कवर कर लिया।
तो बात वही है ना कि अगर आपको ये मसला आ रहा है तो हमने यही देखना है, इस पॉडकास्ट का मकसद यही है कि वो वजह क्या है, क्यों आप जो है इस बीमारी से गुजर रहे हैं। चलिए ये तो हो गया हार्मोनल इम्बैलेंस। अब आ जाते हैं ज़रा खुल के बात करते हैं साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट पे, क्योंकि 90% लोगों का मसला साइकोलॉजिकल होता है। तो ये कितना रोल प्ले करता है मर्दाना कमज़ोरी में, ज़हनी जो तनाव है या जो स्ट्रेस है या जो एंग्जाइटी है या जो साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, वो कितना रोल प्ले करते हैं इसमें?
अगर एक तरह से देखा जाए ना तो साइकोलॉजिकल जितने भी होते हैं ना एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस के मरीज़, उनको दो चीज़ें मैंने बहुत कॉमन देखी हैं उनमें। एक उनका बॉडी पेन्स, ठीक है, लोअर बैक पेन उनको बहुत कॉमन होता है।
ठीक है।
ये दो चीज़ें उनमें कॉमन होती हैं, फुल बॉडी पेन्स और लोअर बैक पेन।
ठीक है।
जब आपको एक चीज़ लोअर बैक पेन की तरफ लेके जाती है तो अगर आपके फ्रंट के मसल इतने स्ट्रेंथन नहीं हैं और आपके बैक में पेन है, ठीक है, तो वो वो बोलते हैं ना कि हर चीज़ का एक अपोजिट वो होता है जो उसको सपोर्ट कर रहा होता है, सपोर्टिंग फैक्टर होता है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब आपकी एक मसल्स एक साइड आपकी सपोर्ट में नहीं है, उसमें मसला है, तो दूसरी साइड अगर वो स्ट्रेंथन नहीं है तो उसको सपोर्ट नहीं कर पाएगी, ठीक है।
बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल।
तो एक चीज़ जो आपकी ख़राब है, जो तंग कर रही है आपको, और दूसरी चीज़ उसको सपोर्ट नहीं कर रही, तो मेन चीज़ ये है कि जब वो सपोर्टिंग क्यों नहीं कर रही, उसमें कोई मसला है, कमज़ोरी है, क्या है? क्योंकि बैक के मसल्स हमारे हर टाइम यूज़ हो रहे होते हैं, और जो साइकोलॉजिकल पेशेंट्स होते हैं जो इन चीज़ों से गुज़र रहे होते हैं, वो आपने नोट किया होगा कि वो मोस्टली या तो अलहदा रहते हैं, या एक कमरे में बंद रहते हैं, या कहीं बैठे रहते हैं।
बिल्कुल ठीक। बिल्कुल।
यही उनकी कंडीशंस होती हैं।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल।
वो हर टाइम अलहदगी पसंद करते हैं, एक साइड पे बैठना, लेटना, सोचना और खाना पीना वो भी बहुत मिनिमम होता है।
बिल्कुल।
उसकी भी एक रीज़न है, क्योंकि साइकोलॉजिकल पेशेंट्स खाना पीना कम क्यों खाते हैं, उसकी एक अलग रीज़न है, वो एक अलग प्रॉपर टॉपिक है कि उसको क्या चीज़ें होती हैं कि जिसकी वजह से वो कम खाता है।
ठीक है।
लेकिन इस चीज़ को लेके ये चीज़ें इफ़ेक्ट होती हैं। प्लस इसमें एक सबसे मेन चीज़ होती है जो हमारी गैदरिंग्स होती हैं, साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट इस पे कैसे आता है, जो हमारी सोशल गैदरिंग्स होती हैं, फ्रेंड सर्कल, जो बैठना उठना, उसमें अक्सर औकात किसी की भी गैदरिंग, अगर चार पांच लोगों की गैदरिंग है तो जब भी उनकी डिबेट आती है कि जी आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी या सेक्सुअल लाइफ आपकी, या वैसे ही दोस्त आपस में बैठे हैं वो डिस्कस कर रहे हैं, तो उसमें एक चीज़ सबसे कॉमन होती है हर जो गैदरिंग्स होती हैं, उनके ग्रुप्स होते हैं, उसमें एक एक बंदा होगा जो बोल रहा होगा कि जी मुझे तो थर्टी मिनट्स, फोर्टी मिनट्स या वन आवर
ठीक है। मेरा मीनिंग कि ये मेरी ये मेरी टाइमिंग है और मैं इतनी देर तक जो है वो लास्ट करता हूँ।
परफॉर्मेंस है नॉर्मल। हाँ।
और ये आ, मैं ये बोलूँगा ना कि बेगैरती के डिफरेंट दर्जे हैं।
हाँ।
और ये जो लोग यार दोस्त अपनी वो बेगम जो अल्लाह ने अल्लाह के और रसूल वसल्लम को गवाह बना के आपने निकाह में उनको लेके आए हैं और आपका वो पर्दा है, आपकी ईमान की हिफाजत करते हैं और आपके कमरे के अंदर की जो सारी के सारे वाक़यात हैं, जब ये लोग बाहर सबके सामने बोल रहे होते हैं तो ये मैं कहता हूँ कि बेगैरती का बेगैरती का बदतरीन दर्जा है कि इस चीज़ को सख्ती से मना करना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर सुनने वालों में से कोई भी ये सारी इन इन चीज़ों से गुज़रा है तो और वो ख़ुद अगर इसमें इन्वॉल्व है तो उसको इस चीज़ से तोबा करनी चाहिए। अभी इसका आगे का भी एक एस्पेक्ट हम बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल अगर हम अखलाकी लिहाज से देखें तो ये किसी सूरत भी सही नहीं है। आपने आ, वो आपका पर्दा है, आप उनका पर्दा हो और उस चीज़ को पर्दे में रखना और अपने आप को महदूद रखना अपनी इज़दवाजी ज़िंदगी को अपनी ज़ात तक और अपनी बेगम तक, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम थोड़ा सा बताते हैं कि जब ये इस तरह से कोई फ़न खान इस तरह की बातें कर रहा होता है, चाहे हकीकत में हालात बिल्कुल अपोजिट हों,
इस लेकिन इसमें मुझे एक वो वासिफ साहब की एक बात याद आ गई, हज़रत वासिफ साहब की, कि अपने गुनाहों के गवाह नहीं बनाने चाहिए।
गवाह ना बनो, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल
ठीक है, जो चीज़ आप पर्दे में करते हो अगर आप खुले में बता रहे हो तो कल को
ठीक है। ये ये नहीं कि अगर आप कोई गुनाह भी कर रहे हो, ये नहीं कि अगर कोई गैर शरई आपका कोई इस तरह का काम है और आप अगर वो बेगम नहीं है और वैसे वो उस पर जो है इतनी ज़्यादा सख्ती है कि उसको भी आपने पर्दा डालना है, क्योंकि कल को आप इतने लोगों को गवाह बना रहे हो तो कल को क़यामत के दिन वो सब आपके ख़िलाफ़ गवाही देंगे कि ये हमारा दोस्त था जो ज़ानी था, जो ज़ना करता था और इसने हमारे सामने इतने सारे वाक़यात बताए थे और बढ़ चढ़ के बताए थे और बड़े फ़ख्र से बताए थे।
हाँ। हम्म। वाक़यात बताए हैं।
तो आप वो तो देखें, इसके अलावा जो आपकी जो वाइफ हैं उनका पर्दा, उनकी जो इज़्ज़त है, बिल्कुल बिल्कुल सुबहान अल्लाह, बिल्कुल ऐसी है।
हम्म। आप उनका पर्दा हो, वो आपका पर्दा है, और आप दोनों का पर्दा जो है अल्लाह है।
तो ये अपने वो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह की बात कि अपने जो ये जो गुनाह है इनके गवाह गवाह ना बनाओ और जितनी इसमें खामोशी रखोगे उतनी बेहतरी है।
गवाह ना बनाओ,
अब जो लोग आसपास सुनने वाले होते हैं, जब वो ऐसे फ़न खान की ये बातें सुन रहे होते हैं कि वो उसकी टाइमिंग थर्टी फोर्टी मिनट्स है और ये, और वो जब कंपैरिजन कर रहे होते हैं कि देख रहे होते हैं कि भाई हमारे मतलब उसके मुकाबले में, हालांकि हो मतलब वो मतलब झूठ बोल रहा है वो, ठीक है ना, लेकिन उसकी लाइफ से जब आप अपनी लाइफ में वो चीज़ देखते हो तो ऑटोमेटिकली क्या होगा?
बेहतरी है। आपका जो मोराल है, आपका जितनी भी चीज़ें इसमें जो साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं ना, जो स्ट्रेस, एंजाइटी और डिप्रेशन के लोग होते हैं, क्योंकि अगर आपको कोई बीमारी है तो वो आपको वैसे ही नॉर्मल से डाउन कर देती है।
आपके नॉर्मल लेवल्स वैसे ही डाउन हो जाते हैं, सारी चीज़ें आपकी डाउन हो जाती हैं, ठीक है। इवन आपको चेस्ट इन्फेक्शन है वो भी इस चीज़ को इफेक्ट करता है, ठीक है।
ठीक है,
अब वो जो फन्ने खान है उसका इफेक्ट क्या आता है साथ बैठे हुए दोस्तों पे। उस टाइम तो सारा हंसी मजाक में वो सारी चीज़ें डिस्कस हो जाती हैं, सारे वो हंसी मजाक में उस चीज़ को लेके कोई उसको सवाल भी कर देता है कि जी ये ऐसे हो ही नहीं सकता, ये होता है वो होता है। लेकिन जो बंदा इस इशू का शिकार होता है तो वो इस चीज़ को लेके ज़मीन में धंस जाता है।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल।
सिंपल एक चीज़ है कि वो ज़मीन में धंस जाता है कि यार इसको देखो, इवन दो कि वो झूठ बोल रहा है, लेकिन उसके बोलने का अंदाज़ ऐसा होता है कि वो कहता है कि जी बस आप जो कहोगे ये है।
बिल्कुल। और उसके जवाब में वो फिर हकीमों के जंगल में फंस जाता है और ये फकियाँ और ये सारी चीज़ें, और एक चीज़ को ठीक करने के चक्करों में वो सौ चीज़ें ख़राब कर देता है।
हकीमों के चंगुल में फंस जाता है, सौ चीज़ें ख़राब कर। अब हकीमों की फक्कियों में होता क्या है, मोस्टली उनमें अक्सर औकात अभी जो आती हैं स्टीरॉइड्स होते हैं उसमें, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स।
स्टेरॉइड्स, वो भी कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, बिल्कुल।
तो वो एक चीज़ तो ठीक करते हैं, हाँ
दो धारी तलवार है ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड। ये आपको ज़ाहिरन तो शायद दर्दों में कमी दे दे, इन्फ्लेमेशन को कम कर दे, लेकिन अंदर ही अंदर ये आपको खा रहा होता है।
खा रहा हो।
जो ये स्टेरॉयड है ना, कॉर्टिकोस्टेरॉइड, ये हमारी बॉडी में ख़ुद भी बनता है, लेकिन थोड़े से इसका ऊपर जाना, और दूसरा ये कि इस ये काम इसका होता है कि ये स्लो एक्टिंग है।
हम्म।
इंसुलिन बड़ी फास्ट एक्टिंग हार्मोन है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड स्लो एक्टिंग होता है। लेकिन आप क्या करते हो कि जब आपने हकीम की फकियाँ लेनी शुरू कर दी, मैं ये कतन नहीं कह रहा कि सारे हकीम जो है वो जो अभी भी हिकमत और इलाज बिल ग़िज़ा का जो कॉन्सेप्ट है वो है, और उसमें जड़ी बूटियाँ ये सारी चीज़ें हम उनको बड़ा मतलब प्रमोट भी करते हैं और मानते भी हैं।
इसमें एक चीज़ होती है ना कि जो बंदा नेचुरल चीज़ बनाता है ना, तो उसका नेचुरल चीज़ का और एक इस तरह की चीज़ का दोनों का डिफरेंस होता है, ठीक है।
बिल्कुल।
वो आपको हर एक चीज़, कुछ अक्सर ऐसे भी होते हैं हकीम जो हिकमत से और प्रॉपर जड़ी बूटियों से लेके बनाते हैं, वो आपके सामने आपको कहते हैं कि मैंने ये ये चीज़ें इसमें डाली हैं, वो आपके सामने वो चीज़ें रख के कहता है कि मैं इससे आपको बना के दूंगा, वो एक अलग चीज़ है।
बिल्कुल सर, इस तरह से बीच में ऐड किए हैं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन जो ये चीज़ें हैं जो बीच में स्टीरॉइड्स,
जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड और, और वो कॉर्टिकोस्टेरॉइड जब आप लेना शुरू करते हो तो अब आपने क्या कर दिया, आप इतनी ज़्यादा डोज में ले रहे हो कि अब वो इतने लेवल खून में ज़्यादा हो गए कि वो तेज़ काम करना शुरू कर देते हैं। तो क्या करती है कॉर्टिकोस्टेरॉइड? पट्ठे तोड़ देती है, ठीक हो गया, शुगर करा देती है, स्किन को तबाह बर्बाद करके रख देती है।
हम्म बिल्कुल, जब तक आप वो ले रहे होते हैं ना तो आपकी बॉडी बिल्कुल ऐसी फिट होती है ना कि कोई इश्यूज नहीं होते, लेकिन जैसे ही आप उसका लेना बंद करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता आपको उसके साइड इफ़ेक्ट्स आना शुरू हो जाते हैं।
फिर आपको पता चलता है कि अच्छा डॉक्टर ताजदार, ये तो हो गया हमने जो है साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट, ये जो हम आपस में गुफ्तगू इधर घर दो, दो दोस्तों में बैठ के और जो इस तरह की सारी जो गलतियां कर रहे होते हैं, और मुझे उम्मीद है कि लोग अब इस, इस चीज़ से इज्तनाब करेंगे। अब आ जाते हैं बहुत ज़रूरी जो बड़ी वजह है, ये गंदी फिल्में, पोर्नोग्राफी जो है।
ये कितनी ख़तरनाक है, इसके ऊपर थोड़ी रोशनी डालें कि ये किस तरह से आपकी नॉर्मल जो अज़दवाजी ज़िंदगी है, सेक्सुअल हेल्थ है, उसको तबाह करती है।
पोर्नोग्राफी जो है ना, ये बेसिकली ऐसी एक चीज़ है ना कि एक चीज़ आप कर नहीं रहे लेकिन आप उसको देख रहे हैं। आपके जो हार्मोन्स हैं, आपकी जो बॉडी है, वो सारे हार्मोन्स रिलीज़ करती है जो एक नॉर्मल लाइफ में आप उनको यूज़ करते हैं, यूटिलाइज़ करते हैं, ठीक है। वही चीज़ें अगर आप कर नहीं रहे ना तो आए ज़िना है ना एक तरह का, आँखों का ज़िना भी है, ठीक है, हर तरह का ज़िना है। जो चीज़ अल्लाह ताला ने बोली हुई है कि आपने एक पर्दे में रह के करनी है, किसी को नहीं दिखानी है, अपने आपका और आपकी बेगम का पर्दा है, उसमें रह के आपने करनी है। वही चीज़ आप आपने फ़ोन पे या अपने लैपटॉप पे, इन चीज़ों पे आप देख रहे हैं, ठीक है, और वो दोस्तों में शेयर भी कर रहे होते हैं, लिंक आ रहे होते हैं।
बिल्कुल। और वो दोस्तों में शेयर भी कर रहे होते हैं, उधर से भी लिंक आ रहे होते हैं, इधर से भी लिंक जा रहे होते हैं।
तो ये चीज़ें जो है ना, जितना ये इफ़ेक्ट आपके मेंटल लेवल को करता है, अब उसमें क्या है, अब वो कितने टाइम की है, अब वो दो मिनट की है या दो घंटे की है, जो भी है, वो एक मरीज़ को और इस तरह के बंदे को वो कैसे इफ़ेक्ट करती है कि वो उसको देखता है जब, और वो चीज़ें वो अपनी लाइफ में कर नहीं पाता, तो वो इस बंदे को एनजाइटी, डिप्रेशन
बिल्कुल। वो जो वो जो वो जो सामने देख रहा है और जो रियलिटी है वो बिल्कुल जो है वो ऑपोजिट होती है।
बिल्कुल ऑपोजिट होती हैं,
ठीक है।
ठीक है।
अच्छा, कुछ लोग ना मेरे पास कुछ सियाने भी ऐसे आते हैं ना जो कि फिर उसमें भी ना कहीं ना कहीं वो कोई जस्टिफिकेशन निकाल लेते हैं। जैसे वो कहते हैं कि भाई अगर मैं किसी से शेयर नहीं कर रहा हूँ और मैं अपने लैपटॉप में ये सब कुछ देख रहा हूँ तो मेरे ज़ात तक महदूद है। यही तो समझाना था आपको कि अपनी तन्हाई को कलमा पढ़ाना था। तन्हाई में आपने कोई अच्छी किताब पढ़नी थी, कोई इन्फॉर्मेटिव जो है कंटेंट देखना था। अब आप बंद कमरे में, तन्हाई में अपनी आंखों को क्या दिखा रहे हैं, और जो भी आप देख रहे हैं वो बॉडी जो है लेके जा रही है आपके जिस्म तक, ठीक है ना।
हम्म। जिस्म तक।
वो पूरे के पूरे आपका जो खून है वो पूरी बॉडी में उसको उसी एक इमेज को फैला रहा है और उसकी जो नेगेटिव जो असर है उसको भी जिस्म में फैला रहा है। एक ये चीज़, दूसरा ये कि उसके साथ साथ फिर लोग जो है खुद लज्जती और इस तरह की चीज़ें और मास्टरबेशन। अब आप देख के एक काम कर रहे हो, जब भी आप रियल लाइफ में जाओगे और जब आप प्रॉपर रियल सेक्स की तरफ जाओगे, जब आपकी शादी होगी, तो ऑटोमेटिकली आप बिल एक बहुत बड़ा गैप महसूस करोगे, एक बड़ा डिस्कनेक्ट महसूस करोगे, क्योंकि जो आप पहले करते आए हो वो आपके लिए आसान था।
असल में इसमें एक और चीज़ आती है ना कि हम फैंटेसी वर्ल्ड में रहते हैं, ठीक है, जो बंदा ये चीज़ें देख के, अगर वो शादी से पहले देख रहा है या शादी के बाद देख रहा है, जो बंदा ये चीज़ें देखता है, फिर उसके बाद जब उसकी शादी होती है या वो अपनी वाइफ के पास जाता है, वो वही चीज़ें एक्सपेक्ट करता है अपनी वाइफ से। जब एक्सपेक्टेशन के लेवल आपकी ये होते हैं और आपके सामने वो चीज़ नहीं होती या उस तरह की नहीं होती या उस तरह आप कर नहीं पाते, तो वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है, लोगों की अज़दवाजी ज़िंदगी को बहुत इफ़ेक्ट करता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
इवन उसमें अगर आपकी अपनी परफॉर्मेंस उस तरह नहीं है, जब आपकी अपनी परफॉर्मेंस उस तरह नहीं होती तो वो आपके मेंटल लेवल को बहुत ज़्यादा सप्रेस करता है।
बिल्कुल सही।
और जब आपके मेंटल लेवल सप्रेस होते हैं, आपके मसल्स जो है ना, आपके मसल माइंड कनेक्शन जो हम exercise में यूज़ करते हैं कि मसल माइंड कनेक्शन बनाना चाहिए, ठीक है, तो वो मसल और माइंड कनेक्शन जो है ना, वो आपका वैसे ही एक तो आपका वो मोराल जब डाउन होता है, वो सारी चीज़ें जब इधर आती हैं तो आपकी बॉडी बिल्कुल लूज़ हो जाती है।
बिल्कुल। बिल्कुल सही बिल्कुल। यानी कि वो स्क्रीन में जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है, रियल लाइफ बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन आपका कंपैरिजन इतना ख़तरनाक है कि आप उस चीज़ से निकल ही नहीं पाते।
रियल लाइफ बिल्कुल डिफरेंट है, निकल ही नहीं पाते।
बहुत सारे ऐसे भी केसेस हैं कि जिसमें शादी के बाद लोग जो है प्रॉपर तरीके से जब परफॉर्म नहीं कर पाते तो वो फिर बराए नाम ही शादी होती है। बाकी जो वो जो हस्बैंड होता है वो उसी तरह से अपने आप को इन्हीं वीडियोस के ज़रिए, इन्हीं तरीक़ों से सेटिस्फाई कर रहा होता है और वो जो एक जो शादी का एक मकसद था वो प्रॉपर तबाह होकर रह जाता है। क्योंकि याद रहे कि एक अच्छी खुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी के लिए इसका होना भी बहुत ज़्यादा, एक नॉर्मल सेक्स लाइफ का होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
इस ज़रूरी है। असल में ना इसमें बहुत से लोग ना फिर इस चीज़ को लेके डिस्कस नहीं करते। जो हमारा मेन चीज़ है ना कि हम ये कह रहे हैं कि इस चीज़ को डिस्कस करना चाहिए। डिस्कस करेंगे, डिस्कस ऐसे जगह में नहीं करना जहाँ पे आपको कोई इश्यूज़ हैं। डिस्कस आप अपने हेल्थ केयर से करें, आप अपने डॉक्टर से करें, डिस्कस करें, वो आपको इसका बेहतर सोल्यूशन बताएगा।
बिल्कुल।
बजाय मेडिकेशंस के।
बिल्कुल।
इसके और भी बहुत से तरीके होते हैं इसको ठीक करने के।
बिल्कुल ठीक है।
सिर्फ दवाई इसका हल नहीं है कि आपने दवाई ले ली और बस वो ठीक हो गया।
ठीक है।
क्विक फिक्स की तरफ कभी भी नहीं जाना। लाइफ में हम लोग ना हर दफ़ा हर चीज़ में हम चाहते हैं कि जी क्विक फिक्स हो, विद इन ए मिनट या विद इन ए सेकेंड बस हमारी ये चीज़ कवर हो जाए।
कोई भी अच्छी चीज़ अचीव करने के लिए टाइम लगता है।
टाइम लगता है।
ठीक है।
अब देखें लाइफ में एक जगह तक पहुंचने के लिए ना आपको मेहनत करनी पड़ती है।
बिल्कुल ठीक।
कोई उठ बैठे बैठे ना एक लेवल पे नहीं पहुंच जाता।
बिल्कुल सही बात है। कोई कोई लिफ्ट नहीं लगी हुई।
लिफ्ट नहीं लगी हुई कि आपको बस उधर आप खड़े हो जाएंगे और वो आपको सीधा ऊपर पहुंचा देगी।
बिल्कुल सही।
नहीं, आपको मेहनत करनी है। कुछ लोगों को, जो लोग कहते हैं कि जी मैं तो पैदा हुआ था तो मुझे ये सब कुछ मिला है, तो वो उसके आप पीछे बैकग्राउंड देखें, आपके फादर हैं या उनके फादर हैं, उन्होंने मेहनत की है तो आपको वो चीज़ मिली है आके, वो ऐसे ही आपको नहीं मिली, उसके पीछे मेहनत होती है।
बिल्कुल। बिल्कुल सही।
तो हर चीज़ के लिए मेहनत करनी चाहिए और प्रॉपर तरीके से चीज़ें और सब्र,
और सब्र सब्र भी रिक्वायर्ड है और थोड़ा टाइम पेशेंस से चलेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा बट सेहत बेहतर हो जाएगी इंशाअल्लाह।
बट बिल्कुल इंशाल्लाह।
लास्ट जो आ, सवाल मैंने रखा था वो मेरे से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है क्योंकि इसके ऊपर मैं बहुत ज़्यादा बात करता हूँ एज आ डाइट डॉक्टर। खुराक प्रोसेस्ड हो गई है, मिलावट ज़्यादा खाना है सारा का सारा, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज़ हैं, तो विटामिन्स की कमियाँ क्या रोल प्ले करती हैं मर्दाना कमज़ोरी में?
बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं विटामिन्स की कमियाँ इसमें। सबसे पहले जो डेफिशिएंसीज हमारी आती हैं, एक तो नॉर्मली जो हम डेली बेसिस पे देखते हैं पेशेंट्स जिनमें आती है विटामिन डी की डेफिशिएंसी, बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन है पूरी बॉडी के लिए overall.
ठीक है,
Vitamin C, vitamin B, vitamin B six, ये विटामिन हैं जो आपके इस लाइफ को बहुत बेहतर कर सकती हैं अगर आप इनको रेगुलर रूटीन में लेते हैं और इनका इनके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखते हैं प्रॉपर।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है,
अगर इनकी डेफिशिएंसीज होंगी तो आपको बहुत से इश्यूज आएंगे। इन चीज़ों को अगर आप कवर कर लेते हैं और आप अपनी exercise की रूटीन और प्लस सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आपकी डाइट है, इसके लिए स्पेसिफिक डाइट भी आती है, ठीक है।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है,
इसमें बहुत सी चीज़ें आती हैं, इसमें कुछ बेसिक फ्रूट्स आते हैं अगर आपको शुगर नहीं है तो, और बाकी चीज़ें हैं जो इसको कवर करती हैं प्रॉपर।
बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल से टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ते हैं, इसी तरह से सैचुरेटेड ये दुम्बे की चर्बी और ये सारी हस्ब ज़रूरत इसको ऐड करना, होल एग होल एग्स हो गए, फ़िश ऑयल हो गया।
बिल्कुल। एक्स्ट्रा वर्जिन फ़िश ऑयल का हो गया, हाँ,
तो ये नहीं कि ये लोगों को समझना ज़रूरी है कि अपनी खुराक को चेंज करना, वाइटामिन्स को पूरा करना, इसी तरह से अपनी डाइट में प्रोटीन को बढ़ाना, क्योंकि मसल बिल्डिंग भी तो करनी है ना, मसल की रिकवरी करनी है, तो प्रोटीन का पूरा होना।
प्रोटीन का इंटेक, बिल्कुल। रिकवरी करनी है,
तो ये सारी चीज़ें हैं, जब इनके ऊपर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जहाँ बाकी सेहत बेहतर होगी वहाँ मर्दाना ताकत भी बेहतर हो जाएगी।
बेहतर होगी,
तो बस मकसद तो यही है जी कि लोगों को थोड़ा अवेयरनेस दें कि भाई क्विक फ़िक्स, वही जो आपकी बात है कि क्विक फ़िक्स की तरफ नहीं जाना, एक गोली जो है ना वो खा खाना आसान है, लेकिन अपने आप को बदलना, डॉक्टर बदलने के साथ ख़ुद को बदलना वो थोड़ा मुश्किल है, लेकिन असली सेहत उसी में ही है।
बिल्कुल।
जब तक आप रूट कॉज को ट्रीट नहीं करेंगे आप बीमारी को नहीं ट्रीट कर सकते।
नहीं ट्रीट कर सकते,
तो ये सारी वजूहात हैं जिनके ऊपर देखना कि आपकी इनमें से कौन सी वजह है, क्या हार्मोनल कमी है, हार्मोनल इम्बैलेंस है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज़ हैं, मसल्स कमज़ोर हैं, diabetes है, मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, स्ट्रेस, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, स्ट्रेस है, कहीं वो गलत फिल्में, पोर्नोग्राफी, वो वाला मसला तो नहीं है।
साइकोलॉजिकल इश्यूज है।
तो इन सारी चीज़ों को देखें और इन इनमें से हो सकता है आप में मल्टीपल चीज़ें हों, तो बस वो तीन टॉप की चीज़ें जो है ना, आप देख लें कि आपको क्या लगता है कि कौन सी ज़्यादा आप में पाई जाती हैं, तो उन तीनों के ऊपर आप ज़्यादा ज़ोर के साथ काम करें तो आप कुछ ही अरसे में इंशाल्लाह टू थ्री मंथ्स में, फोर मंथ्स में अपने अंदर बेहतरी देखेंगे।
बिल्कुल।
Thank you so much doctor Tajdar. मैं उम्मीद करता हूँ लोगों को बड़ा फ़ायदा हुआ होगा और लोग इन बातों पे अमल भी करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।